Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ karwa chauth स्पेशल थाली। बिल्कुल ट्रेडिशनल थाली है, बिना लहसुन बिना प्याज के थाली बनके तैयार हुआ है। तो इस थाली में हमने रखे हैं ले साथ ही कढ़ी पकौड़ा और आलू मटर की सूखी सब्जी, साथ ही यहाँ पे हमने लिया है मीठे में सेवई और चावल, मीठे जो है पुए हमने इसमें ऐड किया है और साथ ही मसाला पूरी। तो I hope friends आपको ये रेसिपी पसंद आएगी, आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चलिए देर नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कि ट्रेडिशनल थाली बनाने के लिए हमने सबसे पहले ना छोलों को भिगो करके रख लिया है। आप इसे एक से दो घंटे के लिए भिगो सकते हैं या ओवरनाइट भी इसे भिगो के रख सकते हैं। हमने यहाँ पे सफ़ेद चने लिए हैं, आप चाहें तो ब्लैक चने का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इसको हम प्रेशर कुकर में ऐड करके इसे बॉईल करेंगे। तो हम सारे चने को कुकर में ऐड कर दिए हैं। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो हमें इसमें इतना ही पानी ऐड करना है कि छोले पानी में अच्छे से डूब जाए और बहुत ज़्यादा इसमें पानी हमें नहीं डालना है। तो यहाँ पे देखिए हमने छोले में पानी ऐड कर दिया है। साथ ही इसमें हम नमक ऐड कर देंगे ताकि बॉईल होते टाइम चने में नमक का टेस्ट आ जाए। और इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। इसी में हम थोड़े से साबुत मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम स्ट्रेनर में दो दालचीनी के टुकड़े ले लिए, एक बड़ी इलायची है, काली मिर्च और लौंग हमने इसमें ऐड कर दिया है। आप चाहें तो कॉटन के कपड़े में पोटली बनाकर भी ऐड कर सकते हैं। इससे छोले में बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आता है। तो स्ट्रेनर को हम इस तरह से सेंटर में रखेंगे और लीड लगाकर इसे हम दो से तीन सीटी आने तक कुक करेंगे। यहाँ पे गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम कर लेना है। और यहाँ पे देखिए हमारे छोले जो है ना अच्छे से बॉयल हो गए हैं। इसको हमने दो से तीन सीटी लगा के बॉयल कर लिया है। सीटी निकलने तक हमने इसे जो है ना ठंडा किया है। और अब इसमें हमने जो मसाले ऐड किए थे ना उसको हम निकाल लेंगे, क्योंकि जो भी मसाले का फ्लेवर है ना वो छोलों के अंदर अच्छे से आ गया है। तो आप इस तरह से ना फोक से या स्पून से इस तरह से मैश करके आप चेक कर लें एक बार कि आपके जो छोले हैं वो अच्छे से बॉयल हुए हैं नहीं। छोले हमारे अच्छे से बॉयल हो गए हैं। अब यहाँ पे हम मसाले तैयार करेंगे। हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं और चार से पाँच हरी मिर्च लिया है। एक इंच अदरक का टुकड़ा हमने रफली चॉप कर लिया है। टमाटर को भी इस तरह से हम रफली चॉप करके ना रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ना हमने इसमें लहसुन प्याज वगैरह का यूज़ नहीं किया है। बिल्कुल सात्विक तरीके से हम ये छोले बना रहे हैं। तो ये सारे हमने जो टमाटर, हरी मिर्च और अदरक लिया ना उसको मिक्सर जार में ऐड करेंगे और इसका हम जो है ना बारीक पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। तो इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए हमने टमाटर मिर्च को ग्राइंड कर लिया है और बिल्कुल इसका फाइन हमने पेस्ट रेडी कर लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर हमने रख दिया है पैन। इसमें हम टू टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। तो आप जो व्रत में ऑयल खाते हैं वही आप ऐड कीजिएगा। और अब इसको हम गर्म होने के बाद ना इसमें हाफ टी स्पून ऐड कर रहे हैं जीरा और इसी के साथ इसमें ना हम ऐड करेंगे हींग। तो यहाँ पे हम एक चुटकी के बराबर हींग ऐड कर रहे हैं। इससे बहुत ही बढ़िया सा जो है ना टेस्ट आएगा छोले में। तो यहाँ पे जीरा और हींग अच्छे से रोस्ट हो गया है। इसी में हम ऐड कर दे रहे हैं एक तेज़पत्ता और इसको भी हल्का सा हम इन्हीं के साथ रोस्ट कर लेंगे।
और अब हम जो हमने टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बना के तैयार किया था उसको हम ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। तो यहाँ पे हमें गैस के फ्लेम को ना लो टू मीडियम रखना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इस तरह से इसे चलाते हुए भूनेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पे पेस्ट अच्छे से भून गया है और इसमें से ऑयल जो है ना वो सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो इसी स्टेज पर ना इसमें हम कुछ जो ड्राई मसाले हैं उसको भी ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम टू टीस्पून ऐड कर रहे हैं धनिया पाउडर और साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और वन टीस्पून ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर तीखा के लिए। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए थोड़ी देर और भुनेंगे ताकि जो हमने ड्राई मसाले इसमें ऐड किए हैं ना वो भी अच्छे से भून जाए, उनका जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो यहाँ पे ना हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो मिक्सर जार में ही हमने थोड़ा सा पानी ऐड करके और यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है। इससे मसाले अच्छे से भून जाएंगे और उनका जो कच्चापन है वो निकल जाएगा। तो इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर ना इसी तरह से चलाते हुए भूनेंगे जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं होने लगेगा और थोड़ा सा ड्राई ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मसाले अच्छे से भून गए हैं और इसमें से बहुत ही अच्छी सी ना खुशबू भी आने लगी है। तो यहाँ पे हमारे मसाले जो है ना बिल्कुल परफेक्ट भून करके रेडी हो गए हैं। इससे ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है। इसी स्टेज पर ना इसमें हम ऐड करेंगे छोले। तो हमें जो छोले है ना फ्रेंड्स उसको पानी के साथ ही ऐड करना है। इसका पानी हमें नहीं रिमूव करना है क्योंकि पानी के अंदर ना मसाले का फ्लेवर है। तो इसके साथ ही हमने यहाँ पे देखिए पानी के साथ ही इसे ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब यहाँ पे छोले जो है ना बॉयल होना शुरू हो गया है। तो इसी स्टेज पर ना इसमें हम ऐड कर देंगे कसूरी मेथी। छोले में कसूरी मेथी का फ्लेवर पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अगर आप इसमें ऐड करना चाहते हैं तो ऐड करें, नहीं तो इसे आप स्किप कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने इसे क्रश करके ना वन टेबल स्पून करीबन ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी स्टेज पर आप चाहें तो इसमें हरा धनिया भी बारीक चॉप करके ऐड कर सकते हैं। और अब इसे हम अच्छे से ना थोड़ी देर कुक कर लेंगे और एंड में हम इसमें ना स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे क्योंकि नमक हमने छोले में बॉयल करते समय भी ऐड किया है। तो आप ध्यान से इसमें नमक ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पे छोले ना खाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। गैस के फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पे बना लेते हैं हम सेवइयाँ। तो सेवइयों के लिए हम यहाँ पे एक पैन रखेंगे गैस पे। साथ ही इसमें हम वन टेबल स्पून ऐड कर दिए हैं घी और एक कप इसमें हम मोटी वाली सेवई ऐड कर रहे हैं। आप यहाँ पे मोटी वाली खाना चाहते हैं तो मोटी वाली ऐड करें या पतली वाली भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास मोटी वाली थी तो यहाँ पे हम मोटी वाली सेवई का यूज़ कर रहे हैं। और इसे हम लगातार चलाते हुए ना लो टू मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करेंगे जब तक इसका कलर गोल्डन डार्क ना हो जाए। आप चाहें तो इसे लाइट भी रख सकते हैं, अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसे जो है ना आप भून लें। तो इस तरह से हम इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि सेवइयों में ना इक्वल कलर आए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सेवइयाँ बढ़िया सा गोल्डन कलर आ गया है और इस तरह से हमने इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लिया है, बिल्कुल बढ़िया सा कलर आ गया है। तो यहाँ पे आप गैस के फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। सेवइयाँ हमारे अच्छे से भून गई हैं। और अब यहाँ पे हम गैस पे रख रहे हैं एक लीटर दूध। तो यहाँ पे आप कोई भी दूध यूज़ कर सकते हैं, आप काउ मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं, बफेलो मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं। दूध को हम अच्छे से बॉयल करेंगे।
तो यहाँ पे हम गैस के फ्लेम को ना मीडियम टू हाई रख रहे हैं। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे हम अच्छे से बॉईल कर लिए हैं। और अब इसी स्टेज पर ना इसमें हम चीनी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हम हाफ़ कप चीनी ऐड किए हैं। मीठा आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कम या ज़्यादा। और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे जब तक चीनी अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है, इसे थोड़ी देर और हम बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने दूध को अच्छे से बॉईल कर लिया है और अब इसी स्टेज पर ना इसमें हम ऐड करेंगे सेवइयाँ। तो जब हमने भून करके सेवइयाँ रेडी किया था उसको ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे भी हमें तब तक पकाना है जब तक सेवइयाँ जो है ना अच्छे से कुक ना हो जाए और हमारा जो दूध है गाढ़ा ना हो जाए। तो इस तरह से हम मिक्स करते हुए ना अब इसको मीडियम फ्लेम पर जो है ना कुक होने देंगे। इसी स्टेज पर हम इसमें फ्लेवर के लिए ऐड करते रहे इलायची पाउडर, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें या फिर स्किप कर सकते हैं। और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद सेवइयों को अच्छे से बॉईल करेंगे ताकि सेवइयाँ अच्छे से पक जाएँ। और यहाँ पे सेवइयाँ जो है ना फिफ्टी सिक्सटी परसेंट के करीबन जो है ना कुक हो गया है। इसी स्टेज पर इसमें हम ड्राई फ्रूट ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने काजू, बादाम और नारियल किशमिश ऐड कर दिया है। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी जो है ना ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं। और अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। सेवइयाँ यहाँ पे लगभग कुक हो गई हैं और पहले से काफ़ी गाढ़ी भी हो गई है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट हमारी सेवई जो है ना खाने के लिए रेडी है। आप इसका देखिए थिकनेस, ठंडा होगा तो ये थोड़ा सा और थिक हो जाएगा, तो इसे ज़्यादा इसे हमें नहीं पकाना है। यहाँ पे हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे हम कवर करके रख देते हैं साइड में और चलते हैं अपने नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। तो सेवइयों को हम रख देंगे साइड में और अब हम बना लेते हैं मटर आलू की सब्ज़ी। तो यहाँ पे हमने आलू को बॉईल करके ले लिया है। हमने चार मीडियम साइज़ के आलू लिया है, उसको हमने बॉईल कर लिया था और बॉईल करने के बाद इसको हमने छोटे छोटे पीसेस में ना कट करके रेडी कर लिया है। तो आ जाते हैं हम गैस की तरफ। गैस पर हमने एक पैन रखा है, इसमें हम दो बड़े चम्मच ऐड करेंगे ऑयल और इसी के साथ इसमें हम ऐड कर रहे हैं हाफ टी स्पून जीरा। तो ऑयल यहाँ पे गर्म है, जीरा ऐड करते ही चटकना शुरू हो गया है और इसी में हम वन पिंच ऐड कर देंगे हींग और साथ ही हम इसमें दो साबुत लाल मिर्च ऐड कर रहे हैं तीखा के लिए। अगर आप लाल मिर्च ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, यहाँ पे आप हरी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। साथ ही इसमें हमने दो जो है ना मीडियम साइज़ के टमाटर को फाइन चॉप करके ऐड कर दिया है ताकि हमारे जो टमाटर हैं जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। तो हमें इसे तब तक पकाना है जब तक टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए और मैश ना होने लगे। तो टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए उसके लिए हम यहाँ पे वन टीस्पून नमक ऐड कर रहे हैं। नमक अपने स्वाद के अनुसार ऐड कीजिएगा और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और अब इसको हम कवर कर देंगे। कवर करके थोड़ी देर पकाएंगे ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे हमने देखिए इसे कवर करके एक से दो मिनट तक पकाया है और टमाटर इस तरह से देखिए प्रेस कर रहे हैं तो अच्छे से मैश हो रहे हैं, यानी टमाटर अच्छे से कुक हो गया है।
तो इसको हम इस तरह से स्पैचुला से ही अच्छे से मैश कर लेंगे। यहाँ पे आपको टमाटर की पेस्ट वगैरह बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरह से बहुत ही जल्दी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाता है। हाफ टी स्पून इसमें हम ऐड कर रहे हैं हल्दी पाउडर और वन टीस्पून तीखा के लिए रेड चिली पाउडर ऐड कर रहे हैं। साथ ही इसमें हम टू टीस्पून ऐड करेंगे धनिया पाउडर। और अब इन मसालों को ना हम अच्छे से मिक्स करते हुए टमाटर के साथ ही पका लेंगे ताकि जो मसाले का कच्चापन है वो निकल जाए। तो बहुत ज़्यादा इसमें हम मसाले यूज़ नहीं कर रहे हैं, बहुत ही नॉर्मल मसाले जो कॉमन हम खाते हैं वही यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि व्रत के लिए है बहुत ज़्यादा मसाले वाली चीज़ें जो है ना अच्छी नहीं होती हैं। तो यहाँ पे हम साथ ही एंड में ऐड कर रहे हैं हाफ टी स्पून गरम मसाला और अब इसे भी अच्छे से हम मिक्स करते हुए पका लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए कुक कर लिया है। मसालों से ऑयल सेपरेट होने लगा है। इसी स्टेज पर इसमें हम ऐड कर रहे हैं मटर। यहाँ पे हम हाफ कप मटर ले रहे हैं, फ्रोज़न मटर है, आप चाहें तो फ्रेश मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको हमने बॉयल करके लिया है। इस तरह से मसालों के साथ हमने मटर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। साथ ही इसमें ऐड कर दिया हम बॉयल पोटैटो और इसको भी अच्छे से मिक्स करते हुए मसाले के साथ ही हम पका लेंगे। तो ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही ईजिली बन जाता है, बहुत ही कम टाइम में बनता है और आप इसे karwa chauth व्रत में या कोई भी सात्विक व्रत है उसमें बना सकते हैं। साथ ही बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बहुत ही जल्दी ये सब्ज़ी बनके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं इसका लुक, लुक देखने से ही पता चल रहा है बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग है। और अब इसमें हम फ्लेवर देने के लिए ऐड कर रहे हैं कसूरी मेथी। आप धनिया पत्ती का भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमने कसूरी मेथी को इस तरह से क्रश करके ऐड कर दिया है। तो इसे अच्छे से हम मिक्स करते हुए थोड़ी देर पका लेंगे। तो आलू मटर की ड्राई सब्जी में ना कसूरी मेथी का जो टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा आता है। तो आप इसे इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए पका लिया है। और इसी के साथ इसमें हम ना एंड में ऐड कर रहे हैं हाफ टी स्पून नमक। नमक हमने पहले भी ऐड किया है तो आप नमक अपने चॉइस के अकॉर्डिंग ही ऐड कीजिएगा। और इसे अच्छे से एक बार हमने मिक्स कर लिया है। तो अब इसे हम कवर कर देंगे। कवर करके एक से दो मिनट तक पका लेंगे ताकि जो नमक है वो अच्छे से मिक्स हो जाए पोटैटो में। तो एक से दो मिनट के बाद हमारी ये आलू मटर की सब्ज़ी जो है बिल्कुल बढ़िया सा बनके तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बिना लहसुन प्याज की सब्ज़ी है फ्रेंड्स, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से आप एक बार ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो आप इसे व्रत में भी, बिना व्रत के भी बना करके इंजॉय कर सकते हैं। तो आप इसका लुक देख सकते हैं, देखने से कितना टेम्पटिंग लग रहा है। तो यहाँ पे आलू मटर की सब्ज़ी तो बनके तैयार हो गई है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। तो यहाँ हमारी नेक्स्ट रेसिपी है कढ़ी पकौड़ा। कढ़ी पकौड़ा के लिए हम यहाँ पे एक बाउल में एक कप ले रहे हैं बेसन। सबसे पहले हम पकौड़े बनाएंगे तो हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें हम वन फोर टी स्पून ऐड कर रहे हैं हल्दी पाउडर, वन टीस्पून ऐड कर रहे हैं रेड चिली पाउडर, साथ ही इसमें हम ऐड कर रहे हैं हाफ टी स्पून गरम मसाला और इसी के साथ इसमें हम वन पिंच हींग ऐड कर देंगे। और साथ ही इसमें हम हाफ टी स्पून ऐड कर रहे हैं जीरा। इस सारी चीज़ों को हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे तो हम सेम कप में एक कप पानी ले लिए हैं और थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे।
तो हमें इसका ना बहुत ज़्यादा थिक या बहुत ज़्यादा जो है ना पतला बैटर नहीं बनाना है, मीडियम टेक्सचर का ही रखना है। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कीजिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कीजिएगा। जितना अच्छे से आप मिक्स करेंगे ना आपके पकौड़े अच्छे से फूलेंगे और कढ़ी में जाने के बाद अच्छे से वो सॉफ्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमने थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड किया है और इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। हाफ कप के करीबन यहाँ पे हमने पानी जो है ना इसमें यूज़ किया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम इसे अच्छे से जो है ना बीट करेंगे। जितना अच्छे से आप बीट करेंगे आपके पकौड़े उतने ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। तो हम यहाँ पे बेसन को हैंड ब्लेंडर से ही जो है ना अच्छे से मिक्स कर रहे हैं और हमारे यहाँ पे जो बेसन का मिक्स है वो अच्छे से रेडी है। अब हम चलते हैं पकौड़े बनाने के प्रोसेस में। तो गैस पर हमने रख दिया है कढ़ाई, ऑयल हमारा यहाँ पे गर्म हो गया है। इसमें हम इस तरीके से ना छोटे छोटे जो है ना पकौड़े इसके ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ना आप एक कटोरी में या कप में पानी ले लें और हाथों को अपने डीप करके इस तरह से पकौड़े ऐड करेंगे ना तो पकौड़े जो है ना जल्दी जल्दी ऑयल में जाएंगे और आपके इस तरह से पकौड़े जल्दी से तैयार हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में जितने पकौड़े आए हैं उतने हमने ऐड कर लिए हैं और अब इसे हम अलटते पलटते हुए ना मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पकौड़े अच्छे से फूल गए हैं और बहुत ही बढ़िया हमारे पकौड़े बनके तैयार हुए हैं। तो हमें इन पकौड़े के ना कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करने हैं, बहुत ही बढ़िया हमारे पकौड़े फ्राई हुए हैं। बस इनको हम ऑयल से बाहर निकाल लेंगे और इसी प्रोसेस से ना सारे पकौड़े में फ्राई करके तैयार कर लेने हैं। तो यहाँ पे हमने पकौड़े जो है ना कढ़ी के लिए रेडी कर लिए हैं। बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्जी पकौड़े बन के तैयार हुए हैं। अब यहाँ पे हम कढ़ी बना लेते हैं। तो कढ़ी बनाने के लिए हमने सेम बाउल में ले लिया है एक कटोरी बेसन। आप जितना कढ़ी बनाना चाहते हैं ना उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे बेसन का यूज़ करें। साथ ही इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो यहाँ पे हमने जो कढ़ी बना रहे हैं फ्रेंड्स ना वो हम प्लेन कढ़ी बनाएंगे। हम दही या छाछ का यूज़ नहीं कर रहे हैं। अगर आप दही या छाछ वाला कढ़ी खाते हैं ना तो आप यहाँ पे एक कटोरी दही का यूज़ कर लें जिस कटोरी से आपने बेसन लिया है। तो यहाँ पे हम यहाँ पानी का यूज़ कर रहे हैं। तो हमने एक कटोरी पानी इसमें पहले ऐड किया और इसे अच्छे से हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि बेसन में लम्स ना बने या गांठें ना बने। और अच्छे से मिक्स करने के बाद बिल्कुल स्मूथ सा हमारे यहाँ पे बैटर रेडी है। अब इसमें हम ढेर सारा पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम ना तीन से चार कटोरी इसमें पानी भर के ऐड कर देंगे और बिल्कुल पतला सा इसका हम घोल रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने चार कप पानी ऐड किया है और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे आप अगर छाछ का यूज़ कर रहे हैं ना तो यहाँ पे आप एक से दो कटोरी छाछ यूज़ करें। बहुत ज़्यादा खट्टा छाछ हो तो आप एक ही कटोरी का यूज़ करें और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर हमने पैन रखा है, इसमें हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून ऑयल। साथ ऑयल गर्म होने के बाद इसमें हम ऐड कर रहे हैं हाफ टी स्पून जीरा और इसी के साथ वन फोर टी स्पून हम इसमें मेथी ऐड करेंगे। कढ़ी में मेथी का स्पेशली टेस्ट अच्छा आता है। साथ ही इसमें हम ना हाफ टी स्पून राई ऐड कर रहे हैं, छोटी वाली राई हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। और वन फोर टीस्पून इसमें हम हींग ऐड कर दिए हैं। साथ ही दो से तीन इसमें हमने साबुत लाल मिर्च ऐड किया है और इसे अच्छे से हम रोस्ट कर लेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर का यूज़ ज़्यादा नहीं करेंगे और हल्का सा इस तरह से हम रोस्ट कर लेंगे। और यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो गई हैं। इसमें हम जो कढ़ी वाला मिक्स बना के तैयार किए थे उसको ऐड कर देंगे। और यहाँ पे हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे और मिक्स करते हुए लगातार चलाते हुए इसे हम पकाएंगे। तो यहाँ पे कढ़ी हमें थोड़ी सी थिक लग रही थी तो यहाँ पे हमने एक कटोरी पानी और ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे कढ़ी अभी ठंडी थी तभी इसमें हमने पानी ऐड किया है। गर्म होने के बाद इसमें पानी आप यूज़ नहीं कीजिएगा। गर्म अगर कढ़ी हो जाती है तो इसमें आप गर्म पानी का ही यूज़ कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने इसे लगातार चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लिया है और बहुत ही बढ़िया से हमारे यहाँ पे कढ़ी तैयार हो गया है। बस इसी स्टेज पर ना इसमें हम पकौड़े ऐड कर देंगे। तो कढ़ी आप यहाँ पे ना जितना पतला या गाढ़ा खाना पसंद करते हो उसी अकॉर्डिंग आप पानी ऐड करें। तो यहाँ पे हम एक से दो मिनट तक इसे अच्छे से पका लिए हैं पकौड़ों के साथ और हमारे यहाँ पे कढ़ी जो है ना खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पे हम बनाने वाले हैं मीठे पुए, जो karwa chauth की स्पेशल रेसिपी है। तो यहाँ पे हम बाउल में एक कप आटा लिए हैं, साथ ही हाफ कप इसमें हम चीनी ऐड कर रहे हैं। अगर आपके पास चीनी पाउडर है तो आप पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। साथ ही वन टीस्पून इसमें हमने सौंफ ऐड कर दिया है, यानी फेनल सीड्स। और अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। एक कप पानी हमने लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे और इसे हम ना हैंड ब्लेंडर से ही अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे हम पानी ना दो से तीन बार में करके ऐड करेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स करते जाएंगे ताकि इसमें कोई गांठें वगैरह ना बने। तो यहाँ पे हमने पानी इसमें मिक्स कर लिया है और इसे अच्छे से अब हैंड ब्लेंडर से हम बीट करेंगे ताकि हमारे जो मीठे पुए हैं ना अच्छे से फूले और सॉफ्ट बन के तैयार हो। इसे हमने दो से तीन मिनट तक अच्छे से बीट कर लिया है। हमारे पुए के मिक्स रेडी हो गया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर हमने ऑयल ऑलरेडी रख दिया था गर्म होने के लिए। ऑयल गर्म हो गया है तो इसमें हम छोटे-छोटे ना जो हमने कढ़ी के लिए पकौड़े बनाए थे सेम उसी प्रोसेस से हम छोटे-छोटे यहाँ पे इसके पकौड़े जैसे बना लेंगे। तो कढ़ाई में ना जितना आ जाता है उतना इसमें हम पकौड़े ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हमने जितना कढ़ाई में आ गया है उतने ऐड कर दिया है। और अब इस तरह से ना मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको हम अच्छे से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे और गोल्डन कलर आने तक इसे हम फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं पकौड़ों में बढ़िया सा गोल्डन कलर आ गया है। तो यहाँ पे जो है ना मीठे पकौड़े यानी कि मीठे पुए हमारे रेडी हो चुके हैं। अब इसको हम ऑयल से बाहर निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना तो आपके जो मीठे पुए हैं ना लंबे टाइम तक सॉफ्ट रहेंगे और खाने में टेस्टी लगेंगे। तो सेम प्रोसेस से हमें यहाँ पे सारे जो है ना मीठे पुए बना करके रेडी कर लेना है।
तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। यहाँ पे हम बना लेते हैं चावल। तो यहाँ पे हम प्लेन राइस बना रहे हैं, आप चाहें तो जीरा राइस बना सकते हैं या फिर आप इसमें मिक्स वेज ऐड करके ना मिक्स वेज बना सकते हैं। तो इस चावल बनाने के लिए हमने एक कप चावल लिया है। इसको हम अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे ताकि जो भी चावल में डस्ट वगैरह है वो निकल जाए और इस तरह से हम पानी में से भिगो करके छोड़ देंगे। अब हम आ जाते हैं गैस की तरफ। गैस पर हमने रख दिया है पानी बॉयल होने के लिए। तो यहाँ पे हम इसमें ऐड कर रहे हैं वन टीस्पून नमक ताकि हमारे जो चावल है वो एकदम से खिले खिले बने और इसका बिल्कुल कलर जो है ना वो क्लीन आए। साथ ही इसमें हाफ हमने नींबू का रस ऐड कर दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये प्रोसेस करने से हमारा जो चावल है फ्रेंड्स वो एकदम से खिला खिला सा बनता है। तो यहाँ पे हमारा जो पानी है हल्का सा गर्म हो गया था, इसी स्टेज पर इसमें हमने चावल ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से हम मिक्स करते हुए पकाएंगे। तो यहाँ पे हमने गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई रखा है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम चावल को अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेंगे। चावल यहाँ पे हमारा जो है ना नाइन्टी फाइव परसेंट कुक हो गया है। तो इसे हम इस स्टेज पर ना बंद कर लेंगे गैस को और अब इसे हम एक स्ट्रेनर में ना स्ट्रेन कर लेंगे। इससे जो भी इसका एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा और चावल को हम इस तरह से फैला लेंगे ताकि जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी रह गया वो ना निकल जाए और हमारे बिल्कुल खिले खिले से चावल तैयार हो। तो यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट हमारे चावल रेडी हैं। आप चाहें तो यहाँ पे ना घी और जीरे के साथ इसे तड़का दे करके जीरा राइस बना सकते हैं या मिक्स वेज भी इससे बना सकते हैं। अब हम चलते हैं फ्रेंड्स अपने फाइनल रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पे हम बना रहे हैं मसाला पूरी और अब इस यहाँ पे हमने दो कप आटा लिया है। इसमें हम हाफ टी स्पून ऐड कर रहे हैं जीरा पाउडर, साथ ही इसमें हम ऐड कर रहे हैं one teaspoon red chilli flakes, साथ ही इसमें हम वन टीस्पून ऐड करेंगे अजवाइन। इसको हम इस तरह से हाथों पे क्रश करके ऐड करेंगे और इसी के साथ इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे कसूरी मेथी, जो फ्रेंड्स मेरा फेवरेट है। तो यहाँ पे हम एक बड़े चम्मच के करीबन कसूरी मेथी इस तरह से क्रश करके ऐड करेंगे। इससे हमारी पूरी का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। साथ ही एक बड़ा चम्मच इसमें हम ऑयल ऐड कर रहे हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हाथों से हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे ये पूरी ना फ्रेंड्स आप बग़ैर सब्ज़ी के, बग़ैर किसी चटनी के खा सकते हैं। ये मसाला पूरी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और अब यहाँ पे हमने एक कप पानी लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी ऐड करेंगे और इसका हम बिल्कुल टाइट डो लगाएंगे। तो हमें पूरी के लिए टाइट डो लगाना होता है, इससे हमारी पूरी जो है वो क्रिस्पी खस्ता बनता है। तो यहाँ पे हमने अच्छे से गूँथ लिया है आटे को और बिल्कुल इसका हम टाइट यहाँ पे जो है ना आटा लगा लिए हैं। इसको अब कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे साइड में। यहाँ पे हमने एक कप पानी लिया था जिसमें से एक बड़ा चम्मच के करीबन पानी बचा है। तो 10 मिनट के बाद हमारा आटा जो है ना अच्छे से रेस्ट कर लिया है और बिल्कुल सॉफ्ट सा हमारे यहाँ पे डो रेडी है। इसको एक बार और हम थोड़ा सा मसल लेते हैं ताकि आटा चिकना हो जाए और बिल्कुल परफेक्ट हमारा यहाँ पे पूरी के लिए आटा रेडी है। अब इसे हम छोटे-छोटे बॉल्स बना लेते हैं। तो यहाँ पे अपने चॉइस के अकॉर्डिंग ना छोटी बड़ी पूड़ी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ इसे छोटे-छोटे इस तरह से ना पीसेस में डिवाइड कर लेंगे और चिकना इसका हम जो है बॉल्स बना करके रेडी कर लेंगे। तो सारे बॉल्स हम इसी तरीके से बनाएंगे।
तो यहाँ पे हमने थोड़े से जो है ना पूरी के बॉल्स बना लिए हैं और अब इसे हम पूरियाँ बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम चकले और बेलन की यूज़ करेंगे और इस तरह से हम ना छोटे-छोटे इसकी पूरियाँ बना करके तैयार कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, नॉर्मल जो पूरी की साइज़ होती है वही पूरी हमें बनानी है। तो इसी तरीके से यहाँ पे हमने तीन से चार पूरियाँ बना करके तैयार कर लिया है। यहाँ पे हमने गैस पर ऑयल रख दिया था गर्म होने के लिए। ऑयल गर्म हो चुका है और इसमें हम पूरियाँ ऐड करेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको हम इस तरह से ना गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। तो बहुत ही अच्छी ये पूड़ियाँ जो है ना फूल के तैयार होती हैं और आप इसे ना हाई फ्लेम पर फ्राई कीजिएगा, आपकी पूड़ियाँ जो है अच्छे से फूलेंगी। तो यहाँ पे देखिए हमारी पूड़ियाँ जो है ना फूल के तैयार हो गई हैं और इसी तरीके से हम सारी पूड़ियों को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी जो दो पूड़ियाँ रेडी हो गई हैं, इनको हम ऑयल से बाहर निकाल लेते हैं और इस तरीके से हम सारी पूड़ियों को फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी पूड़ियाँ जो हैं वो रेडी हो गई हैं थाली में सर्व करने के लिए। तो यहाँ पे हमारे karwa chauth की ट्रेडिशनल थाली रेडी है। यहाँ पे हम इस तरीके से थाली लगा लेंगे जो ट्रेडिशनली karwa chauth पे बनता है, वही रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर किया है। आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी और अगर आपको मेरी वीडियो जो है ना ज़रा सा भी हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में लगे बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही आसान रेसिपी के साथ एक न्यू वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.